कांग्रेस पार्टी की अगर बात करें तो कांग्रेस के नेता जो हैं, विधायक हैं, उनके समर्थकों का दावा है कि हमने खूब सारा विकास करवाया है। पूरे विधानसभा क्षेत्र में सड़कों का जाल बिछा दिया है, पानी के लिए बहुत सारे हेडपम्प, ट्यूबवेल, ओपन वेल लगवा दिए हैं और हम खूब सारा काम कर रहे हैं। जनता हमारे साथ है और तीन बार हम जीते हैं और इस बार भी हम जीत रहे हैं। और अगर बात बीजेपी की करें तो बीजेपी ये कह रही है कि इस बार हम कांग्रेस की जो हैट्रिक है वो तोड़ देंगे, इस बार हमारा जो है जो प्रत्याशी जो भी होगा वो जीतेगा। ऐसे में आपको नहीं लगता कि बड़ी चुनौती होगी कांग्रेस बीजेपी की टक्कर के बीच में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी को लोग वोट दे देंगे, मैं जीत जाऊँगा? अच्छा, पार्टी से बात हो गई, नेताओं से, शीर्ष नेताओं से, आपके सुप्रीमो जैसे कि भाई इस बार मैं दावेदारी कर रहा हूँ, मुझे टिकट दीजिएगा और मैं चुनावी मैदान में हूँ।
देख
अच्छा, जोगाराम को क्या लगता है कि मैं अगर विधायक बन जाता हूँ, पार्टी टिकट देती है, लोग मुझे जिता भी देंगे, तो क्या लगता है क्या बाड़मेर में काम होने चाहिए, क्या इन्होंने नहीं किया? यानी कि मुद्दा आपका रोजगार का रहेगा मुख्य मुद्दा।
तो नहीं तो हटा देंगे। हाँ तो हमारा ये मेन मुद्दा यही रहेगा।
हम्म। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ASHOK SHERA और आप देख रहे हैं netajionline। राजस्थान में विधानसभा चुनावों को अब महज कुछ महीनों का ही समय बचा है और अगर राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस पार्टी के अलावा बात करें तो राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी का इस बार दावा है कि हम पूरे विधानसभा क्षेत्र यानी कि 200 विधानसभा क्षेत्रों में अपने जो प्रत्याशी वो उतारेंगे और चुनावी मैदान में रहेंगे। आज हमारे साथ एक ऐसे नेताजी हैं जिनका ये कहना है कि मैं बाड़मेर विधानसभा से राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी से दावेदारी कर रहा हूं और अगर जनता ने चाहा मुझे विधायक बना दिया तो यहां की जनता के लिए खूब सारे काम करूं। अब क्या वो काम करेंगे और किस तरीके से इनकी रणनीति है और ये क्या चाहते हैं कि बाड़मेर में क्या काम होने चाहिए, तमाम बातों के सवाल इन्हीं से जानते हैं, लेकिन उससे पहले इनका परिचय जानते हैं। सर, क्या परिचय है आपका, क्या हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे?
नमस्कार आपको और आपके दर्शकों को। मैं जोगाराम डूडी, रालोपा ब्लॉक अध्यक्ष, पूर्व ब्लॉक अध्यक्ष था बाड़मेर ग्रामीण का, और मेरा गांव है बेरीवाला तला रावसर के पास में।
हम्म।
बाड़मेर विधानसभा में मैं पाँच साल से बड़ी मजबूती के साथ मैं काम कर रहा हूँ पार्टी के हित में, और किसान जवान का जहाँ भी स्वाभिमान के लिए मुद्दे होते हैं तो वहाँ मुद्दा हम बड़ी मजबूती के साथ में उठाते हैं। और पार्टी हमारी बनी इस किसान जवान के मुद्दों को लेकर के, यह किसान जवान की पार्टी है राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी। और हमारे सुप्रीमो का भी यही ये हमेशा आप देखते ही हो, संघर्ष के माध्यम से ही सड़क संसद विधानसभा तक किसान जवान की बात रखते हैं बड़ी मजबूती के साथ में। और हमें भी यही बताया है, सिखाया है कि आप हर जगह किसान जवान की बात करो और मजबूती के साथ में उनकी पैरवी करो, लड़ाई लड़ो। और पार्टियों का जो जहाँ भी किसान जवान के साथ में शोषण होता है तो वहाँ हम मजबूती के साथ में उनके साथ खड़े रहते हैं।
हम्म।
और कई मुद्दे भी पार्टियों ने किस, हम बजरी का भी आप ले लो या भाई टीडी का मामला हो जाओ या किसान जवान के कहीं भी मुसीबत में होते हैं, जहाँ कलेम की समस्या हो तो वहाँ हमेशा हमेशा राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी ने ये ये मुद्दे उठाए हैं और बड़ी रैलियों के साथ में किसान जवान को न्याय दिलाने का काम किया है।
हम्म। हम्म। अच्छा, पार्टी से बात हो गई नेताओं से, शीर्ष नेताओं से, आपके सुप्रीमो जैसे कि भाई इस बार मैं दावेदारी कर रहा हूं, मुझे टिकट दीजिएगा और मैं चुनावी मैदान में।
देखो, वो तो अभी ऐसी कोई बात नहीं हुई है, लेकिन ये ज़रूर है कि नेताजी ने बताया जो बढ़िया काम करेंगे और किसान जवान के साथ में और हमेशा उनके साथ में रह करके पार्टी की बड़ी रीति नीति को हर किसान जवान घर तक पहुंचाने का काम करेगा और जिनके साथ में किसान जवान का साथ होगा और किसान जवान ही चुनाव लड़ाएंगे और उनकी हमारे यहाँ के वोटरों की, बाड़मेर विधानसभा के तमाम कार्यकर्ताओं की हिंसा होगी, उनको टिकट दी जाएगी।
हम्म।
लेकिन हम भी प्रयास कर रहे हैं कि भाई हमें टिकट मिली तो हम बड़ी मजबूती से चुनाव भी लड़ेंगे और जो किसानों के मुद्दे हैं उन पर खरे उतरने का प्रयास करेंगे।
हम्म। अच्छा, जोगाराम को क्या लगता है कि मैं अगर विधायक बन जाता हूँ, पार्टी टिकट देती है, लोग मुझे जिता भी देंगे, तो क्या लगता है क्या बाड़मेर में काम होने चाहिए, क्या इन्होंने नहीं किया है?
देखो, सर्वप्रथम तो हमारा यहाँ आज की टाइम आपको बता दूं तो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है ये रिफाइनरी का और can India, Can Vedanta का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है।
hmm.
तो यहाँ 80 परसेंट युवाओं को रोज़गार मिलना चाहिए, वो आज दिन तक कहीं नहीं मिल रहा है। और यहाँ के संसाधन हैं, चाहे बड़ी गाड़ी टेलर हो जाओ या टैंकर हो जाओ या फिर छोटी गाड़ियाँ हो जाओ, लेकिन वो आज दिन तक नौकर लोगों की नहीं लग रही है, बाहर के लोगों की लग रही है।
हम्म। हम्म।
और अगर किसी की लगती है तो भी उनको जो किराया मिलना चाहिए वो किराया नहीं मिलता है।
हम्म।
और अगर मिलता है तो वो जो कंपनी का मैन नब्बे दिन के अंदर पेमेंट करने की ये एक रीति होती है। तो उनकी जगह अब जो नौकर लोगों ने कई कई टेंडर ले लिया है तो वो आज छः छः सात सात महीने तक गाड़ियों का पेमेंट नहीं करते हैं।
हम्म।
ये बहुत गलत चीज़ है। और गाड़ियों की किस्तें ड्यू हो जाती है, फिर पीछे चक्कर निकालते हैं तो कि आप अगर रहना है तो नहीं तो हटा देंगे।
यानी कि मुद्दा आपका रोजगार का रहेगा, मुख्य मुद्दा।
हाँ, तो हमारा ये मेन मुद्दा यही रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा हम कंपनियों के अंदर रोज़गार कैसे दिला सकें किसान जवान को और युवाओं को।
हम्म। हम्म। हम्म।
अस्सी परसेंट रोज़गार के ऊपर हम ये फैक्ट चलाएंगे। और फिर जो आप देख रहे हो विधानसभा में अभी बाड़मेर का आप पानी बरसात के अंदर हर सड़क टूट गई, नाले ये पूरे जाम है, पानी पूरा बाजार में भर जाता है।
हम्म। हम्म।
उनके ऊपर पंद्रह साल से अगर कांग्रेस की सरकार सरकार भी है और कांग्रेस का बाड़मेर में पंद्रह साल से एमएलए है, लेकिन काम कुछ नहीं हुआ है। खाली एक दूसरे को जातियों के अंदर कैसे लड़ाए और अपने वोटों के ऊपर कब्जा कैसे करके रखे, इनकी नीति यही है कि अलग अलग जातियों को लड़ा करके रखें और ताकि हमें वोट मिलता जाए, बाकी गई बाढ़ में जनता।
हम्म।
तो इनके ऊपर हम ये पूरा प्रयास करेंगे। और शिक्षा के अंदर, शिक्षा के अंदर अब आप देख रहे हो कि स्कूलों के अंदर टीचर भी नहीं है।
हम्म।
और अभी पिछली बार जहाँ मुख्यमंत्री आए तो हमारे एमएलए साहब ने ये बताया कि आप तो के मुख्यमंत्री जी घोषणा कर दो स्कूलों की, उससे ही जनता खुश हो जाएगी, मास्टर की ज़रूरत नहीं है। तो अब मास्टर के बगैर स्कूल क्या करेगी भाई? ये घर है, इसके अंदर अगर कोई रहने वाला नहीं होगा तो फिर घर किस काम का? तो शिक्षा देने के लिए टीचर बहुत ही ज़रूरी है।
हम्म।
और अब बाड़मेर के हॉस्पिटल के अंदर अपन जाते हैं तो जो मरीज के साथ में जाने वाला बीमार पड़ जाता है, ये स्थिति है।
हम्म।
साफ सफाई से लेकर के कहीं साफ सफाई नहीं है, जगह जगह दीवारों पर गुटके वगैरह थूके हुए और कूलर पंखे बहुत ही गंदी, कूलरों के अंदर तो पता नहीं कोई सड़े हुए कीड़े ऐसे फंसे हुए रहते हैं। आप भी देखते हो, कभी सर्वे कर लेना, बहुत स्थिति स्वास्थ्य की भी खराब है।
हम्म।
तो हम उस पर सुधार करने का पूरा प्रयास करेंगे कि भाई हमारा स्वास्थ्य और शिक्षा, फिर हो गया सड़क और जल और विद्युत में बिजली, हर घर को बिजली कैसे मिले।
हम्म। हम्म।
अब दीनदयालु योजना चल रही है, ए, लेकिन उसके अंदर भी मैं मेरे गांव का बता दूं तो मेरे गांव में बेरीवाला तला के अंदर 200 घर करीबन डाडियों के हैं, जहां आज दिन तक लाइट नहीं है और उनके बिल आ रहे हैं। जब उनके खेत के अंदर पोल भी नहीं लगा हुआ है तो आप समझो कि बिल कैसे आता है, लेकिन आ रहा है भाई।
हम्म।
कौन उनकी सुने? बिल के अंदर भरपाई कर दी कि भाई हाँ ये हो गया, लाइटें लग गई, दीनदयालु में बजट उठ गया, लेकिन उसके घर में नहीं है, कहीं भी लाइट नहीं मिलेगी।
अच्छा, कांग्रेस पार्टी की अगर बात करें तो कांग्रेस के नेता जो हैं, विधायक हैं, उनके समर्थकों का दावा है कि हमने खूब सारा विकास करवाया है, पूरे विधानसभा क्षेत्र में सड़कों का जाल बिछा दिया है, पानी के लिए बहुत सारे हेडपम्प, ट्यूबवेल, ओपन वेल लगवा दिए हैं और हम खूब सारा काम कर रहे हैं, जनता हमारे साथ है और तीन बार हम जीते हैं और इस बार भी हम जीत रहे हैं। और अगर बात बीजेपी की करें तो बीजेपी ये कह रही है कि इस बार हम कांग्रेस की जो हैट्रिक है वो तोड़ देंगे, इस बार हमारा जो है जो प्रत्याशी जो भी होगा वो जीतेगा। ऐसे में आपको नहीं लगता कि बड़ी चुनौती होगी कांग्रेस बीजेपी की टक्कर के बीच में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी को लोग वोट दे देंगे, मैं जीत जाऊंगा?
नहीं, चुनौती तो है, क्योंकि चुनौती ये बहुत गहरी, ये पिछहत्तर साल से इन्होंने जो इनकी जड़ें फैला रखी है ना, ये बहुत गहरी है।
ये चुनौती जैसा तो है ही, पर उसके अंदर ही अब लोग जाग चुके हैं, किसान जवान जाग चुके हैं और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी में हनुमान जी ने इतनी मजबूती युवाओं के साथ में लड़ाई लड़ना सिखा दिया है ताकि अब युवा जाग चुके हैं और युवा जहाँ चलता है वहाँ जमाना चलता है। युवा अपने घरों में हर बुजुर्गों को, माताएं बहनों को ये बताते हैं कि भाई अब वो पुराने ज़माने चले गए और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक की एक विकल्प है ताकि हमें वो वोट देंगे क्योंकि हम संघर्ष कर रहे हैं। अभी हमारे पिछली बार रेल एक ही महीने के अंदर नेताजी ने 10-12 रैलियाँ की थी हुंकार भरी, जिसमें हजारों लाखों लोग उमड़े थे। हमारे जैसे धोरी मीना के अंदर रैली की, बजरी को आंदोलन लेकर के पहले बालोतरा में पंचाणु दिन धरने पर बैठे थे। इस टाइम अभी धोरी मीना की रैली के अंदर मैंने बाड़मेर विधानसभा में पिछोत्तर ग्राम पंचायत है हमारी, और पिछोत्तर ग्राम पंचायत का मैं पार्टी के रथ और डीजे के साथ में पूरे गांव-गांव ढाणी ढाणी का आ, हमने दौरा किया। हर गांव ढाणी नुक्कड़ गली ऐसी कहीं नहीं छोड़ी जहां पार्टी हमारी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी का झंडा, दुपट्टा और बैनर होर्डिंग नहीं पहुंचा। तो हम पूरा प्रयास कर रहे हैं पाँच साल से कि कैसे लोगों को हम जगाएं और पार्टी की हर विचारधारा किसान जवान तक कैसे पहुंचाएं, इसके ऊपर हम भरपूर प्रयास कर रहे हैं और बहुत से लोग हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। और मैं अभी पिछले महीने गांव-गांव ढाणी ढाणी जैसे पिछोत्तर ग्राम पंचायतों में फिर घूमा हूँ, तो उस टाइम में हमें ये देखने को सीखने को मिला कि जनता बाकायदा में परिवर्तन चाहती है। और बोले तो एक ही शब्द कोई भी समाज के हो, लेकिन यही बोल रहे कि आप बाड़मेर से चुनाव तो पक्का लड़ोगे ना, आप पिछली बार जैसा तो नहीं करोगे, अगर चुनाव लड़ोगे तो हम सारे मैदान में आपके साथ में, कोई किसी से हम कांग्रेस बीजेपी से परेशान हो चुके। ये जनता की आवाज़ है। कहीं भी जाओ, बाड़मेर विधानसभा में मैंने देखा है और आप भी जहाँ भी जाते हो आप भी देखते हो, बड़ा फैक्टर चलेगा रालोपा। पिछली बार हमारे ये 18 में उम्मीदवार बाड़मेर का नहीं उतारने की वजह से थोड़ी हमें मुश्किलें होगी, परेशानियां होगी, लेकिन बड़ी कैसी भी मुश्किलों को हम पार करते हुए बड़ी मजबूती से चुनाव लड़ेंगे नेताजी का आदेश के अनुसार। अगर जनता ने चाहा मेरे को टिकट मिली तो मैं इस मुद्दों को लेकर के बड़ी मजबूती के साथ में मैदान में रहूंगा।
निश्चित रूप से जोगाराम डूडी का कहना है कि इस बार अगर जनता ने चाहा और जिस तरीके से लगातार जनता के बीच जाने के बाद जो मुझे प्यार स्नेह मिल रहा है, अगर यही बरकरार रहा और पार्टी ने अगर टिकट दे दी तो इस बार मजबूती से चुनाव लड़ेंगे और हम लोग चुनाव जीतेंगे। लेकिन देखने वाली बात होगी कि 2023 के चुनावों में बाड़मेर विधानसभा की जनता विधायक का ताज किसके सर पर रखती है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।